दोस्तों, अभी तक आपने सिनेमा हॉल के बाहर हाउसफुल का बोर्ड लगा देखा होगा, लेकिन अब ईडी के लॉकअप भी हाउसफुल चल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, केंद्रीय जांच एजेंसी प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के दिल्ली हेडक्वार्टर में नए गिरफ्तार आरोपियों को रखने के लिए जगह ही नहीं बची है, क्योंकि एजेंसी के सभी लॉकअप फुल हो गए हैं। हेलो दोस्तों, welcome to Moneycontrol Hindi और मैं हूं आपके साथ अभिषेक। दोस्तों, अब ईडी के लॉकअप में नए आरोपियों को हिरासत में रखकर पूछताछ करने के लिए लॉकअप के खाली होने का इंतजार किया जा रहा है। हालांकि ईडी के सूत्रों की अगर माने तो संभावना जताई जा रही है कि गुरुवार शाम तक एक लॉकअप में शुक्रवार से आरोपियों को रखने के लिए जगह खाली हो सकती है। राजनीतिक गलियारों में गुरुवार को एक खबर काफी चर्चा में थी कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की बेटी और बीआरएस एमएलसी के कविता को पूछताछ के लिए गिरफ्तार किया जा सकता है। हालांकि अटकलों पर विराम लगाते हुए के कविता ने खुद से 16 मार्च को पूछताछ में हिस्सा लेने से मना कर दिया और अपने वकील को कुछ डॉक्यूमेंट के साथ ईडी मुख्यालय भेज दिया। इस बीच ये चर्चा चल रही थी कि अगर कविता की गिरफ्तारी होती है तो उन्हें कहां रखा जाएगा, क्योंकि हेडक्वार्टर के चारों लॉकअप फुल हो चुके हैं, जिनकी अगले हफ्ते खाली होने की संभावना है। देश की सबसे बड़ी एजेंसी बनी ईडी। जांच एजेंसी ईडी की तरफ से देश में रोजाना कई कार्रवाई होती रहती है, क्योंकि पिछले कुछ सालों के दौरान ईडी की तफ्तीश और उसके बाद छापेमारी समेत आरोपियों की गिरफ्तारी, हिरासत में पूछताछ के मामले में कई गुना तेजी देखने को मिल रही है। इसी के मद्देनजर पिछले साल ईडी मुख्यालय का पता बदला गया था। दिल्ली की खान मार्केट वाली बिल्डिंग को छोड़कर ईडी का मुख्यालय जनपथ की एक नई बिल्डिंग में शिफ्ट किया गया था। इस नई बिल्डिंग में चार लॉकअप बनाए गए थे, जिसमें हिरासत में लिए गए आरोपियों को रखा जाता है और फिर दिन में उनसे पूछताछ की जाती है। आज के ताज़ा हालात की अगर बात करें तो ईडी मुख्यालय के चारों लॉकअप फुल हो चुके हैं, जो अगले हफ्ते तक खाली होने और इनमें नए आरोपियों के आने की संभावना बन रही है। ईडी के लॉकअप में मौजूद हैं चार बड़े राजनेता। ED हेडक्वार्टर के लॉकअप में दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, टीएमसी के वरिष्ठ नेता अनुब्रत मंडल, दिल्ली आबकारी नीति में हुए भ्रष्टाचार मामले में गिरफ्तार कारोबारी आरोपी अरुण रामचंद्र पिल्लई और इनके अलावा अनुब्रत मंडल का चार्टर्ड अकाउंटेंट मनीष कोठारी, ये भी ईडी के लॉकअप में हैं। इन सभी आरोपियों को अलग-अलग लॉकअप पे रखा गया है, जिससे कि इन लोगों की आपस में कोई बातचीत ना हो सके। यहाँ एक बात और बता दें कि ईडी के पुराने दफ्तर में कोई लॉकअप नहीं होता था, लिहाजा दिन भर पूछताछ करने के बाद रात के वक्त आरोपियों को स्थानीय तुगलक रोड पुलिस स्टेशन में रखा जाता था। उसके बाद सुबह के वक्त उनका मेडिकल टेस्ट करवाने के बाद फिर से वापस ईडी मुख्यालय में लाकर उनसे पूछताछ की जाती थी, लेकिन अब वो पुरानी समस्या नहीं रही है। अब ईडी के नए हेडक्वार्टर के लॉकअप में ही आरोपियों को रखा जाता है। तो दोस्तों, देश और दुनिया की इस तरीके की बाकी के अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहें Money control Hindi के साथ। इसके अलावा हमारे चैनल को यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर ज़रूर फॉलो करें।